दोस्तों, आज मैं आपको टैली के बारे में एक ऐसी चीज़ के बारे में बताने वाला हूं जिसके बारे में ना तो अभी तक आपने कभी सुना होगा और ना ही देखा होगा, और मैं उम्मीद करता हूं कि आप में से 99% लोग इसके बारे में नहीं जानते होंगे। लेकिन अब आगे इसी चीज़ का बोलबाला होने वाला है और अगर आपको ये चीज़ नहीं आती है या आपको इसके बारे में नहीं पता है तो फिर आपको इसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा, आपको घंटों काम पे लगा रहना पड़ेगा। और अगर आप इस चीज़ के बारे में जानते हैं तो आपका घंटों का काम वन क्लिक में एक चुटकी बजाते ही आपका काम हो जाएगा। और दोस्तों, ये चीज़ इतनी इंपॉर्टेंट है कि अब जो अकाउंटिंग के इंटरव्यूज होते हैं, चाहे छोटे इंटरव्यूज हों या बड़े इंटरव्यूज हों, उसमें ये चीज़ पूछी ही जाती है कि भाई क्या आपको ये चीज़ के बारे में पता है, क्या आपको ये चीज़ आती है। तो ये वीडियो पूरा जरूर देखिएगा, कहीं पे भी वीडियो को मिस मत करिएगा, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। अगर आप अकाउंटिंग से हैं, आप टैली का इस्तेमाल करते हैं या किसी भी सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करते हैं तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है वीरेंद्र कुकरेती और स्वागत करता हूं आपका टैली टेक्निकल चैनल पर। मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। सब्सक्राइब करने में आपका कोई भी पैसा नहीं लगता है और अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो कभी ना कभी आपको मेरी कोई ना कोई वीडियो बहुत काम आने वाली है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपसे दो क्वेश्चन पूछने वाला हूं। पहला क्वेश्चन जिसके बारे में आपको पता होगा, दूसरा क्वेश्चन उसी का अपोजिट है जिसके बारे में आपको नहीं पता होगा और आपके कान खड़े हो जाएंगे कि इस चीज़ को कैसे किया जाए, इस चीज़ को कैसे निकाला जाए। तो यहाँ पे मैं वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं खींचूंगा, बस आपको लॉजिकली मैं आपको ये चीज़ बताने की कोशिश करूंगा और करके आपको दिखाऊंगा कि आप इसको कैसे कर सकते हैं, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट आपके लिए होने वाला है। तो सबसे पहला क्वेश्चन ये है कि अगर आपकी एक आइटम है, बहुत बारी परचेज होती है, बहुत बारी सेल होती है, अब वो अलग-अलग रेट पे सेल होती है, लेकिन अगर आपको पता करना है कि इस पर्टिकुलर आइटम को हमने लास्ट किस रेट में सेल किया था या लास्ट किस रेट में परचेज किया था, तो इसके लिए आप आसानी से टैली में देख के आप ये चीज़ निकाल सकते हैं। आप पर्टिकुलर उसकी एंट्री खोल सकते हैं, स्टॉक की रिपोर्ट खोल सकते हैं, तो वहाँ से आपको ये चीज़ मिल जाएगी। तो इसी के अपोजिट में आपको दूसरा क्वेश्चन पूछता हूँ जिसके बारे में शायद ही आपको पता होगा। तो दोस्तों, अगर आपके एक से ज़्यादा आइटम्स हैं, मतलब पाँच आइटम हैं, दस हैं, हज़ार हैं, बीस हज़ार, तीस हज़ार, पचास हज़ार आइटम हैं, और कोई आपसे पूछ ले कि भाई मेरे को ये बताइए कि इन सभी आइटम का मेरे को एक लिस्ट निकाल के दीजिए या इस तरह की रिपोर्ट निकाल के दीजिए जिसमें उनके लास्ट परचेज रेट या लास्ट सेल रेट मेंशन हो कि कौन सी आइटम को हमने लास्ट किस रेट में परचेज किया था या लास्ट किस रेट में सेल किया था।
तो इसको आप कैसे निकालेंगे? तो अगर आप इसको मैनुअली करने बैठ गए, मतलब एक एक आइटम को जाके देखना पड़ गया आपको, तो आपका अगर दस हज़ार आइटम है तो आप खुद सोचे आपको कितना टाइम लगेगा। लेकिन यहाँ पे मैं आपको इसका एक बहुत ही आसान तरीका बताने वाला हूँ, जिसकी मदद से आप वन क्लिक में ये पता कर सकते हैं अपनी मल्टीपल आइटम का, हज़ारों आइटम का, लाखों आइटम का, कि इनकी लास्ट परचेज कॉस्ट कितनी है या लास्ट सेलिंग प्राइस कितना है। ठीक है, तो इसको ध्यान से देखिएगा। तो जो मैंने सबसे पहला क्वेश्चन पूछा था, सबसे पहले मैं वो करके आपको दिखा देता हूँ, क्योंकि आप में से बहुत सारे लोग सिंगल आइटम का भी परचेज कॉस्ट या सिंग, सिंगल आइटम का सेल कॉस्ट या उसकी डिटेल्स निकालना भी नहीं जानते होंगे, तो ये भी आपको बहुत हेल्प करेगा। तो सिंगल आइटम का आपने कैसे देखना है, उसकी डिटेल्स कैसे देखनी है, उसकी परचेज कॉस्ट कितनी है, लास्ट परचेज कॉस्ट कितनी है, लास्ट सेलिंग कॉस्ट कितनी है, तो उसके लिए आपको क्या करना है, आपने जाना है डिस्प्ले में, और डिस्प्ले में जाने के बाद आपने जाना है स्टेटमेंट ऑफ inventory में और स्टॉक क्वेरी में, और यहाँ पे आपने स्टॉक आइटम ले लेना है। तो ये देखिए जो ये रिपोर्ट खुल के आती है, ये आती है स्टॉक आइटम का स्टॉक क्वेरी रिपोर्ट। तो यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पे सारी डिटेल्स आपको एक ही स्क्रीन पे मिल जाती हैं, किस किस से परचेज किया है, किस किस को सेल किया है, कितने तारीख को परचेज किया था, किससे परचेज किया था, कितनी यूनिट परचेज किया था, उसका जो रेट है तो रेट क्या था। ऐसे ही सेल्स के लिए कि लास्ट किसको सेल किया था, कौन सी डेट को किया था, किस पार्टी को किया था और कितने यूनिट किया था और कितने रुपए में किया था। तो ये लास्ट सेल कॉस्ट हो गया, लास्ट परचेज कॉस्ट हो गया, और आइटम की और भी सारी डिटेल्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती हैं। और यही चीज़ आप कहाँ पे देख सकते हैं, यही चीज़ आप देख सकते हैं जब आप कोई invoice बना रहे हैं, तो invoice जब आप आइटम सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे भी इस विंडो पे, ठीक है, ये जो विंडो है जहाँ पे आप क्वांटिटी वगैरह डालते हैं, तो यहाँ पे अगर आप ऑल्ट एस प्रेस कर देंगे तो आपका स्टॉक क्वेरी का रिपोर्ट यहाँ पे ओपन हो जाएगा। तो यहाँ से आप जो है सारी चीज़ें उस आइटम के बारे में देख सकते हैं। अब बात करते हैं कि मल्टीपल आइटम्स का कैसे देखना है। तो मल्टीपल आइटम्स का आपको लास्ट परचेज कॉस्ट या लास्ट सेल कॉस्ट देखने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको जाना पड़ेगा स्टॉक समरी में, और स्टॉक समरी में आपको यहाँ पे आइटम वाइज ले लेना है। ठीक है, मतलब सारी आइटम्स आपकी स्टॉक समरी में यहाँ पे लिस्ट होनी स्टार्ट हो जाएंगी। अब जब आपकी ये आइटम्स यहाँ पे आ जाती हैं, उसके बाद यहाँ पे जो आपका क्लोजिंग रेट आ रहा होता है, ये आपका जो रेट आ रहा होता है ये होता है एवरेज रेट। ठीक है, तो अब आपने क्या करना है, यहाँ पे लास्ट परचेज कॉस्ट लेके आनी है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, राइट हैंड साइड में यहाँ पे बटन आता है वैल्यूशन का, वैल्यूशन पे आपने यहाँ पे क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पे लास्ट परचेज कॉस्ट लेके यहाँ पे चूज कर देना है। तो जैसे आप इसको चूज करेंगे तो यहाँ पे आपको जो ये रेट शो करेगा, यहाँ पे ये आपका लास्ट परचेज कॉस्ट आपको उस आइटम का शो करेगा। बस आप इसका प्रिंट आउट ले सकते हैं, इसको एक्सपोर्ट कर सकते हैं। अगर आपने सेल देखना है कि लास्ट सेल क्या है इस आइटम का, लास्ट सेल रेट क्या है, तो उसके लिए फिर वैल्यूएशन पे क्लिक करिए और लास्ट सेल प्राइस यहाँ पे क्लिक कर दीजिए। तो ये जो आपका रिपोर्ट है ये आपका इस आइटम का लास्ट सेल प्राइस दिखा रहा है। जो भी किसी को भी किया होगा, जिस पार्टी को भी किया होगा, उससे कोई लेना देना नहीं है, लेकिन लास्ट कितने में इसको सेल किया है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो अब इसका जो आप प्रिंट आउट लेना चाहते हैं प्रिंट आउट ले सकते हैं, एक्सेल में एक्सपोर्ट करना चाहते हैं कर सकते हैं, या आपने पीडीएफ में एक्सपोर्ट करना है कर सकते हैं, तो वो आपकी चॉइस है। तो इस तरह से आप मल्टीपल आइटम्स का last sale rate, last purchase rate आप देख सकते हैं। ये बहुत मायने रखती है, ये रिपोर्ट बहुत मायने रखती है, बहुत ही ज़्यादा हमें इसकी नीड पड़ती है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको अच्छे से समझ आ गया होगा कि कैसे आपने किसी आइटम का लास्ट परचेज रेट और लास्ट सेल रेट आपने देखना है, वो भी मल्टीपल आइटम्स का एक साथ। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना इसी तरह की और भी इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए। तो धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।